दोस्तों आज हम आपके लिए लाए हैं एक बहुत ही शांदार वीडियो बहुत अच्छे रिजल्ट के साथ कि कैसे आप एक दस इंच के गंबले में धेरो नीबू लगा सकते हैं ये हमारा एक एर लेयर किया हुआ प्लांट है जिसे हमने एक साल पहले एर लेयर किया था और अभी इसके उपर काफी मातरा में फल आ रहा है हम बात करेंगे इसकी सॉयल टाइप के बारे में साथ ही साथ हम बात करेंगे कि कैसे हमने इसे फर्टिलाइज किया है ये तो बिल्कुल पक चुका है रेडी यहाँ पर हमने लेमन को ग्रो करने के लिए सेंडी सॉयल का यूज किया है देखिए इस तरीके से सेंडी एंड वेल ड्रेंट ये रिच भी है और वेल ड्रेंट भी है ऐसी सॉयल के अंदर लेमन की ग्रोथ बहुत फास्ट होती है ध्यान रहे आप भूल कर भी चिकनी मिट्टी क्ले के अंदर लेमन ट्री को ग्रो ना करें हमने हमारे इस लेमन प्लांट को अमोनियम सलफेट और मोनो पोटेशियम फोसफेट दो फर्टिलाइजर दिये हैं वाटर सोल्यूबल है आप चाहें तो इन्हें इस्प्रे भी कर सकते हैं एप्लिकेशन रहेगी पाँच से दस ग्राम एक लीटर पानी के अंदर हर पंदरा दिन में भी दे सकते हैं आप उसे अब हमारे प्लांट पे और भी ज्यादा नीबू लगने लगे हैं जो छोटी छोटे फ्लावर्स थे वो भी फ्रूट में कनवर्ट हो गये हैं अब हमारे प्लावरे प्लावरे लगने के लिए वेगे वो भी और रहे हैं और ले विए वेगे प्लावरे टिल रहे हैं